A very good morning class Class अजब माँ आपकी बुक का chapter number 11 start करेंगे It happened some time back ये वो चीज़े हैं जो पहले आपके साथ हुई है या आप कर चुके हैं ठीके अब आपको pictures को देखना है और sentences को read करना है Uncle painted the house Uncle दिवार paint कर रहे थे He cleaned his dishes वो dishes clean कर रहा था They played basketball वो basketball खेल रहे थे It rained yesterday बारिश हो रही थी कल बारिश हो रही थी The girl opened the door जो gift, sorry The girl opened the gift जो girl है वो gift open कर रही थी तो students ये साथ चीज़े क्या है जो past में हो गई है तो उसके लिए क्या करना होगा आपको जितने भी verbs रहेगी जितने भी actions रहेंगी उसके पीछे ed add करना पड़ेगा क्या add करना पड़ेगा ed for example come on the page number 35 लिसन देखे सब में हम ed add करेंगे enjoy, enjoyed, pull, pulled, push, pushed, lock, locked, jump, jumped, wash, washed ओके हमने ed add किया अब students यहाँ pictures को देखकर हम लोगों को verbs add करनी है वो भी किस basis पर जो चीज हो चुकी है और इसमें क्या add करना है ed जैसे कि यह क्या करना है बच्चा music सुन रहा है तो सुनने को क्या बोलता है listen तो हम क्या करेंगे listen अब देखो यहाँ पर dog क्या करना है bark करना है, भोक रहा है yes तो bark, तो bard, पीछे idiot करेंगे ओकी, next अब यह क्या कर रही है, sword सीर को garden में डालके पाने डार रही है तो इसको क्या बलेंगे, saw, sword यह क्या कर रही है, panting तो panted बच्चा क्या कर रहा है, rain के सेर रहा है गुटने के बद तो crawl, crawled यह क्या कर रहा है, brush कर रहा है, तो brushed help, helped rest, rested dog rest कर रहा है, तो rested sir problem solve कर रहा है, तो solved और यह person जो है, यह main है, यह काड़ी clean कर रहा है, तो cleaned तो students हमने क्या करा pictures के according जो भी person जो काम कर रहा है उस काम के पीछे ed ed करा okay, I hope students आपको यह chapter clear है इसके regarding कोई doubts रहते हैं तो आप मुझसे online class में पूछ सकते हैं okay stay home, stay safe, take care